आज हम बनाए हैं लौकी और चना दाल की बहुत ही tasty सब्ज़ी। इसके साथ आपको दाल की अलग से कोई ज़रूरत नहीं है। और आप अगर भूख में खाते हैं तो दो की बजाय दो रोटी और एक्स्ट्रा खाएँगी, इतना tasty बन के तैयार होता है। जय श्री कृष्णा दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Anshuman ki rasoi में स्वागत है। और चैनल पर अगर आप नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। और मेरे इस वीडियो को फुल एंड तक वॉच करिएगा, तभी आपकी ये दाल बिल्कुल tasty और हेल्दी बनके तैयार होगी। देखिए इसका कलर कितना प्यारा है और बहुत ही बढ़िया ये चावल और रोटी के साथ खाने में लगता है जब भी आप इसे बनाते हैं। और मेहमान के आने पर भी आप इस तरीके से बना सकते हैं, बच्चे भी इसे दौड़ करके खाएंगे। तो चलिए इसे हम कैसे बनाते हैं ये वीडियो हम आपको दिखाते हैं। lauki chana dal बनाने के लिए हम ये दो छोटी साइज़ के लौकी लिए हैं और लौकी के छिलके उतार लेते हैं। आप चाहें तो एक भी डाल सकते हैं। तो हम आधा के जी चना का दाल है, उसको हम चार से पाँच घंटा पहले पानी में भिगो दिए थे और उसके बाद हम इस लौकी को छील लेते हैं। बहुत ही नरम है, एकदम बिल्कुल ताज़ी हरी लौकी है। और छील करके इसे हम आगे के पीछे के भाग को कट करके अच्छे से धो लेते हैं। इसके बाद हम इसे कट करेंगे। तो इस तरीके से आपको फटाफट छील लेना है और छीलने के बाद इसको आपको धो लेना है। धोने के बाद आप इस तरीके से मीडियम साइज़ के पीस कर लें और आपको बड़ी बड़ी इसको कट करना है, छोटी छोटी नहीं कट करना है। अगर आप बड़े बड़े कट करते हैं तो देखने में इसका लुक बहुत ही अच्छा आता है। तो चलिए फटाफट आप चाकू से इस तरीके से बड़े बड़े कट करते जाइए। और चने दाल को अगर आप भूल गए हैं तो आप सुबह के टाइम में बनाने से दो घंटे पहले गुनगुना पानी अगर आप भिगो देते हैं तो भी आपका चना दाल बिल्कुल अच्छे से फूल जाएगा। तो ये देखिए हम लौकी को फटाफट इस तरीके से कट करके रख लेते हैं और अब आपको इसे धोना नहीं है। और ये देखिए चना दाल है, ये बिल्कुल अच्छे से फूल गया है और इसे हम दो से तीन पानी अच्छे से फिर से धो लेते हैं क्योंकि डस्ट वगैरह रहता है। तो चने दाल को आपको धोने से पहले भी अच्छे से, भिगोने से पहले भी अच्छे से धो लेना है और इसके बाद भी आपको धो लेना है ताकि इसमें जो भी धूल वगैरह हो, कुछ भी आप इसमें कंकड़ हैं, इन सबको आपको देख करके तभी आपको रखना है। तो अब इसे हम कुकर में अच्छे से धो करके सेट कर देते हैं और इसके ऊपर हम लौकी को रख देंगे। और लौकी को रखने के बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर। तो आप अपनी सामग्री के हिसाब में डालिए, इसे कम बनाते हैं तो आप कम डालिए। तो इसमें हम पाँच से छः लोगों के लिए बना रहे हैं तो इतने में हम डेढ़ लीटर पानी डालेंगे। पानी बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा पानी हो जाता है तो ये पकने में दिक्कत होता है। और एक बड़े चम्मच भर के हम इसमें डाल दिए हैं हल्दी पाउडर। और इसके बाद हम इसमें इसी समय नमक डाल देंगे स्वादानुसार। और अब हम इसे कलछी से चलाते हुए मिला लेते हैं हल्दी को ताकि पानी में चारों तरफ बराबर से मिल जाए और पानी इतना ही रहना चाहिए। और अब हम सीटी को ढक्कन को लगा देते हैं और गैस पे पकने के लिए इसे हम रख देते हैं चार से पाँच सीटी आने तक।
तो अब हम इसे चार से पाँच सीटी आने तक का तो चार से पाँच सीटी आ चुके हैं। अब इसके हम ढक्कन को खोलते हैं और अलग बर्तन में पलट लेते हैं। तो ये देखिए हमारा चना दाल बिल्कुल अच्छे से पक के रेडी हो चुका है और इसे हम कलछे से चलाते हुए देख लेते हैं। तो चने दाल को हमें इतना ही पकाना है, इसको बिल्कुल आपको बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है कि इसमें बिल्कुल घुल जाए। और इस तरीके से जब दिखता है चना दाल पकने के बाद बहुत ही अच्छा लगता है और एक चेक करके हम आपको दिखाते हैं। तो इसको देखिए कलछी से हम ऊपर उठाते हैं और धीरे से हम एक चने दाल को लेकर के दिखाते हैं। तो चना दाल हमारा देखने में भले ही खड़ा है, लेकिन अच्छे से पक चुका है। ये देखिए ये पक चुका है। अब इसे हम एक अलग बर्तन में पलट लेते हैं और इसे हम दो मिनट के लिए, तीन मिनट के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। इसके बाद हम तड़की वाले सारे सामग्री को तैयार करते हैं। ये देखिए दाल का लुक कितना प्यारा है। इसमें सिर्फ अभी हल्दी और नमक डाले हैं। अब इसके ऊपर स्वाद बढ़ाने के लिए हम तड़के की सामग्री को इकट्ठा करेंगे और लौकी भी देखिए इसमें पक चुकी है और बहुत ही अच्छी लग रही है बड़ी बड़ी लौकी देखने में। और इसे हम कलछे से चलाते हुए मिला लेते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से आपको अगर लौकी दाल बनाना है तो आपकी lauki chana dal बहुत ही tasty बनके तैयार होगी। तो अब हम तड़के की तरफ चलते हैं। जो तड़के की सामग्री तैयार किए हैं तो इसमें हम दो कटे हुए प्याज लिए हैं, दो हरी मिर्च लिए हैं, जीरा है, दो पके हुए लाल टमाटर हैं, इसको हम कट कर लिए हैं। और दाल को हम ये देखिए ढक करके रख दिए हैं रेस्ट पे। और दाल हमारा बिल्कुल अच्छे से सेट हो रहा है। और अब हम गैस पर रखेंगे कढ़ाई गर्म होने के लिए। और इसे हम थोड़ा सा अलग बर्तन में निकाल लेते हैं। तो कढ़ाई हमारी अच्छे से गर्म हो गई, इसमें हम जीरा डाल देंगे और जीरा हमारा लाल हो जाएगा तो इसमें प्याज, हरे मिर्च और तीन से चार साबुत लाल मिर्च डाल देंगे। इससे कलर भी बहुत अच्छा आता है। और इसको हम दो से तीन मिनट तक गोल्डन ब्राउन होने तक इसे हम पकाएंगे। आपको बहुत ज़्यादा इसे नहीं पकाना है, थोड़ा सा हमारे प्याज का कलर चेंज हो जाए इतना ही आपको पकाना है। और इसे हम पलटे से चलाते रहेंगे ताकि ये तली में चिपके ना, एक तरफ जले ना। तो ये देखिए इस तरीके से हम इसको चलाते हुए पका लेते हैं। और इसमें हम डालेंगे खाने वाला मिश्रण गरम मसाला। अगर आपके पास मिश्रण गरम मसाला नहीं है तो आप उसकी जगह आप हल्दी धनिया पाउडर को अलग-अलग मात्रा में ले लें। तो देखिए साबुत लाल मिर्च को डाल दिए हैं और हम दो से तीन लौंग और इलायची को कूट करके डालेंगे। और ये है लहसुन अदरक का पेस्ट और ये लौंग और इलायची का पेस्ट है। इन सबको तेल में हम पका लेते हैं। इससे खुशबू बहुत ही अच्छी आती है, खाने में भी बहुत ही tasty लगता है। और अब इसमें हम ऊपर से डाल देंगे एक से डेढ़ चम्मच मिश्रण गरम मसाला और थोड़ा सा इसमें हम डालेंगे लाल मिर्च पाउडर।
इन सबको हम सबसे पीछे डालेंगे। और ये देखिए बारीक चॉप किया हुआ टमाटर है। टमाटर को भी हमें तेल में पकाना है, इसलिए हम इसे थोड़ा छोटा छोटा कट करेंगे। और इससे कलर बहुत ही अच्छा आता है खाने में, देखने में भी अच्छा लगता है। और आपको और ज़्यादा खट्टा पसंद है तो आप इसमें अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। तो इस तरीके से हम इसे दो से तीन मिनट तक पकाएँगे, लो टू मीडियम फ्लेम पर, हाई फ्लेम पर इसे नहीं पकाना है। और ये हींग है, हींग को हम गर्म पानी में घोल करके रख लिए हैं, हींग आप ज़रूर डालें। तो ये भूरा वाली हींग नहीं थी हमारे पास तो इसको हम गर्म पानी में भिगो दिए थे, बिल्कुल अच्छे से गल गई है। अब ऊपर से हम इसको भी डाल देते हैं और इसको डाल करके हम तेल में अच्छे से पका लेते हैं। और इसमें देखिए कढ़ी पत्ता है, आपके पास धनिया की पत्ती हो तो धनिया की पत्ती डाल सकते हैं। तो कढ़ी पत्ता को भी हम डाल के चला लेते हैं। और ये देखिए एक से डेढ़ चम्मच है ये मिश्रण गरम मसाला और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल दिए हैं। तो ये देखिए तड़का हमारा बिल्कुल अच्छे से रेडी हो चुका है, कलर भी कितना प्यारा है। और इसमें हम अब लौकी दाल को पलट देते हैं कढ़ाई में ही। और इसके बाद अब इसके बाद आपको इसे पकाना नहीं है, बस आप इसे पलटे से अच्छे से मिला लीजिए। मिलाने के बाद आप इसे अलग बर्तन में रख लें या इसी कढ़ाई में रहने दें। तो थोड़ा सा हम आपको बाहर निकाल के दिखाएंगे इसका लुक। और ये देखिए कितना बढ़िया, बहुत ही tasty, बहुत ही खुशबूदार हमारी lauki chana dal की ये सब्ज़ी बनके तैयार हो गई है। बच्चे तो इसे बहुत ही चाव से खाएंगे, आपके परिवार के लोग भी बहुत ही चाव से खाएंगे। तो चलिए इसे हम अलग बर्तन में निकालते हैं बाहर।
तो लीजिए दोस्तों, बहुत ही खुशबूदार और बहुत ही tasty हमारी lauki chana dal की ये recipe बन के तैयार हो गई है। और इसका कलर जितना ही प्यारा है, खाने में उतना ही tasty हमारी ये दाल बन के तैयार हुई है। इसे आप चावल से, रोटी से, सलाद के साथ खाते हैं और अपने परिवार वालों को देते हैं। बच्चे तो इतना चाव से खाएंगे कि रोज़ यही खाने के लिए आपसे मांगेंगे, फरमाइश करेंगे। तो ये देखिए हमारी चना दाल की सब्जी बनके तैयार हो गई है।
तो इस तरीके से आप भी अपने घरों में लौकी और चना दाल की सब्जी आप अपने घरों में बनाएं। इसे आप चाहे सब्जी कहें या दाल कहें, दोनों ही कह सकते हैं। और इसे बनाने भी बहुत ही आसान है दोस्तों। और देखिए इसका कलर बहुत ही प्यारा है और खाने में भी उतना ही tasty है ये। तो लीजिए गर्मा गर्म लौकी और चना दाल की ये recipe बनके तैयार हो गई है। अब इसे आप रोटी के साथ, चावल के साथ, सलाद के साथ गर्मा गर्म सर्व करें। और इस तरीके से आप भी अपने घर में बनाइए और हर किसी को पसंद आएगा। और ये वीडियो आपको पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करिएगा।